हेलो स्टूडेंट्स, गुड आफ्टरनून। मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में शंकराचार्य के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, शंकराचार्य जो टॉपिक है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास की इतिहास विषय से संबंधित नए नए टॉपिक प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं शंकराचार्य का इतिहास। प्राचीन भारत के दार्शनिकों एवं धर्माचार्यों में शंकराचार्य का नाम अग्रगण्य है। उनका जन्म केरल प्रांत के अल्वर नदी अर्थात मालावार तट के उत्तरी किनारे पर स्थित कलादी नामक ग्राम में सात सौ अट्ठासी ईस्वी के लगभग हुआ था। इनके पिता शिवगुरु नंबूतिरी ब्राह्मण थे तथा उनकी माता का नाम आर्यम्बा था। बचपन में ही उनके पिता का देहांत हो गया, जिससे उनके पालन पोषण का सारा भार उनकी माता पर ही पड़ा। माता ने उनके शिक्षा दीक्षा की ओर विशेष ध्यान दिया था। शंकर अत्यंत ही प्रखर बुद्धि के थे। कहा जाता है कि जब वे मात्र तीन वर्ष के थे तब भी उन्होंने अपनी मातृभाषा मलयालम का ज्ञान भली भांति प्राप्त कर लिया था। पांच वर्ष की आयु में उनका उपनयन संस्कार हुआ तथा उन्हें गुरुकुल में अध्ययन के लिए भेजा गया। दो वर्षों में ही उन्होंने संपूर्ण वेदों तथा शास्त्रों का अध्ययन समाप्त कर लिया था। उसके बाद वे घर लौटकर शिक्षा देने का कार्य करने लगे। एक कुशल अध्यापक के रूप में उनकी ख्याति चारों ओर फैल गई। इनकी ख्याति सुनकर केरल के तत्कालीन राजा ने उन्हें अपने दरबार का पंडित बनाने के उद्देश्य से उन्हें बुलाने के लिए अपने मंत्रियों को भेजा। शंकराचार्य ने ये निमंत्रण ठुकरा दिया। केरल नरेश स्वयं इनके सम्मुख उपस्थित हुए। उसने शंकर को एक हजार असरफिया भेंट की तथा अपने लिखे हुए तीन नाटक दिखाए। शंकराचार्य ने नाटकों को देखकर प्रसन्नता व्यक्त की, किंतु असरफिया लेने से इनकार कर दिया। राजा इनकी प्रशंसा करते हुए घर लौट गया। आठ वर्ष की आयु में शंकर ने अपनी माता की आज्ञा लेकर संन्यास ग्रहण किया। बताया गया है कि उनकी माता ने इस शर्त पर उन्हें संन्यास ग्रहण करने की आज्ञा दी कि वे घर पर स्वयं उपस्थित होकर उनका मृतक संस्कार संपन्न करेंगे। उसके बाद उन्होंने संन्यास ग्रहण कर लिया। गृह त्याग के बाद सर्वप्रथम शंकराचार्य नर्मदा नदी के तट पर आए, जहां गौड़पाद के शिष्य गोविंद योगी को उन्होंने अपना प्रथम गुरु बनाया। उनसे शंकर से उस उनसे शंकर ने संन्यास की दीक्षा ली थी तथा आत्मविद्या का उपदेश ग्रहण किया। गुरु ने उन्हें परमहंस की उपाधि प्रदान की। गुरु से उपदेश ग्रहण कर शंकर शीघ्र ही एक सिद्ध महात्मा बन गए।
अब उन्होंने गोविंद योगी से अपने ज्ञान के प्रचार की आज्ञा मांगी। उन्होंने शंकराचार्य को सर्वप्रथम काशी जाने का आदेश दिया। काशी पहुंचकर वे भगवान शंकर की आराधना एवं अपने ज्ञान के प्रचार के कार्य में जुट गए। उनकी ख्याति चतुर्दिश फैल गई, अर्थात चारों दिशाओं में फैल गई थी। कहा जाता है कि एक बार स्वयं भगवान शंकर ने उनकी परीक्षा ली तथा अद्वैत मत का ज्ञान कराया। शंकर में ज्ञान प्राप्त करने की उत्कृष्ट अभिलाषा थी। इस उद्देश्य से उन्होंने कश्मीर से कन्याकुमारी तक के विभिन्न तीर्थ स्थलों का व्यापक भ्रमण किया। बौद्ध, जैन, कापालिक, स्मार्त तथा अन्य अनेक संप्रदायों के आचार्यों के साथ उनका शास्त्रार्थ हुआ। नर्मदा नदी के तट पर महिष्मती में उनका मंडन मिश्र तथा उनकी पत्नी के साथ शास्त्रार्थ हुआ। इन दोनों ने अपनी पराजय स्वीकार की तथा शंकर के शिष्य बन गए। एक मत के अनुसार प्रयाग में प्रख्यात दार्शनिक कुमारिल भट्ट से भी शंकराचार्य का साथ शास्त्रार्थ हुआ था। कुमारिल ने शंकर के सभी सिद्धांतों को स्वीकार कर लिया तथा मंडन से मिलने का आग्रह किया, किंतु कुछ विद्वान इसे स्वीकार नहीं करते। शंकर के जीवनीकार आनंद गिरी ने लगभग पचास संप्रदायों के आचार्यों का उल्लेख किया है, जिनसे उनका शास्त्रार्थ हुआ था। इन दोनों ने अपनी पराजय स्वीकार की तथा शंकर के शिष्य बन गए। एक मत के अनुसार प्रयाग में प्रख्यात दार्शनिक कुमारिल भट्ट से भी शंकराचार्य का शास्त्रार्थ हुआ था। कुमारिल ने शंकर के सभी सिद्धांतों को स्वीकार कर लिया तथा मंडन से मिलने का आग्रह किया। शंकर के जीवनीकार आनंद गिरी ने लगभग पचास संप्रदायों के आचार्यों का उल्लेख किया है, जिनसे उनका शास्त्रार्थ हुआ था। सभी को शंकर ने पराजित कर अपने आध्यात्मिक दिग्विजय का लक्ष्य पूरा किया। उन्होंने कई बार मालाबार तट की भी यात्रा की। वहां उन्होंने सुधार आंदोलनों का सूत्रपात किया। उनके सुधारों के समय से ही कोलम संवत 825 ईस्वी का प्रारंभ माना जाता है। उनके द्वारा हिंदू धर्म के प्रबल प्रचार प्रसार से बौद्ध धर्म को गहरा धक्का लगा तथा उनका विलोप हो गया था तथा बौद्ध धर्म का विलोप हो गया। अपने कार्यों को मूर्त रूप देने के लिए शंकराचार्य ने देश के चारों दिशाओं, उत्तर में केदारनाथ, दक्षिण में श्रृंगेरी, पूर्व में पुरी तथा पश्चिम में द्वारका में प्रसिद्ध मठों की स्थापना की। श्रृंगेरी में रहते हुए ही।
शंकर को अपनी माता की बीमारी का समाचार मिला। शंकर उन्हें देखने गए। इनकी माता अत्यंत प्रसन्न हुई तथा उन्हीं के सामने उनकी मृत्यु हो गई। अपनी प्रतिज्ञा के अनुरूप शंकर ने संन्यास धर्म तोड़कर अपने हाथों से माता का दाह कर्म किया। शंकराचार्य मात्र 32 वर्ष तक जीवित रहे। उनकी मृत्यु 820 ईस्वी के लगभग हुई थी। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने शंकराचार्य के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में हम इनके सिद्धांत के, इनके दर्शन के बारे में आपको पढ़ाएंगे। तो इसी प्रकार से बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।